साथियों लद्दा का तो ये पूरा हिस्सा ये भारत का मस्तक है 130 करोर भारतियों के मान सम्मान का प्रतीक है ये भूमी भारत के लिए सर्वस्वत्याग करने के लिए हमेशां तयार रहने वाले राष्ट भक्तों की धर्ती है इस धर्ती ने कुशत बगुला रिंपोंचे जैसे महान राष्ट भक्त देश को दिये है ये रिंपोंचे जी ही उनी के फैरंट जिनोंने दुश्बन के नाबाग इरादों में स्थानिया लोगों को लामबंद किया रिंपोंचे के गुवाई में यहां अलगाओ पंदा करने की हर साजीस को लद्दा की राष्ट भक्त जन्ता ने नाकाम किया यह उनी के प्रेरख प्रयासों का परणाम था कि देश को भारतिय सेना को लद्दाक स्काउट नाम से इंफंट्री रेजिमेंट बनाने का प्रेरणा मिली आज लद्दाक के लोग हर्सदर पर चाहे वो सेना हो या सामान्य नागरिक के कर्तत्य हो राष्ट को ससक्त करने के लिए अदभूत योगलान दे रहे हैं साथियों हमारी यहां तहां जाता है खडगेन आक्रम्य बंजी तहाँ खडगेन आक्रम्य बुन्जी तहाँ वीर भोक्या वसुंदरा यानी वीर अपने सस्त्र की ताकत से ही धर्ती की मात्र भूमी की रक्षा करते हैं यह धर्ती वीर भोक्या है वीरों के लिए हैं इसकी रक्षा सुरक्षा को हमारा समर्थ और सामर्थ हमारा संकल्प हिमाले जितना ही ऊंचा है यह समर्थ है और यह संकल्प में इस समय आपकी आँखों में मैं देख सकता हूँ आपके चहरों पर यह साब साब नजर आता है आप उसी धर्ती के वीर है जिसने हजारों वर्सों से अनेतों आकरांताओं के हमलों को अत्याचारों का मुह तोड़ जवाब दिया है हम और यह हमारी पहचान है हम वो लोग है जो बांसुरी धारी कृष्ण की पूजा करते हैं तो हम वही लोग हैं जो सुदर्सन चक्रधारी कृष्ण को व्यादर्शमान करके चलते हैं इसी प्रेंड़ा से हर आकर्मन के बाद भारत और ससक्तव करूब रहा है साथियों रास्त की दुनिया की मानवता की प्रगति के लिए शांती और मित्रता हर कोई स्विकार करता है हर कोई मानता है बहुत जरूरी है लेकिन हम ये भी जानते हैं कि शांती निर्वल कभी नहीं ला सकता कमजोर शांती की पहल नहीं कर सकता वीरता ही शांती की पूर्वशर्ट होती है भारत आज जल थल नब और अंत्रिक्स तक अगर अपनी ताकत बढ़ा रहा है तो उसके पीछे का लक्षा मानव कल्याण ही है भारत आज आदुनिक अस्त्रत सस्त्र का निर्मार कर रहा है दुनिया के आदुनिक से आदुनिक तक्नीक भारत की सेना के लिए ला रहे है तो उसके पीछे की भावना भी यही है भारत अगर आदुनिक इंफस्त्रत का निर्मार तेजी से कर रहा है तो उसके पीछे का संदेश भी यही है विश्व उत्र को अगर हम याद करें विश्व उत्र हो या पिर शांती की बात जब भी जबरत पड़ी है विश्व ने हमारे वीरों का प्राक्रम भी देखा है और विश्व सांती के उनके प्रयासों को मैसूस भी किया है हमने हमेशा मानव तक इंसानियोत की हुमेनिटी की रक्षा और सुरक्षा के लिए काम किया है जीवन खपाया है आप सभी भारत के इसी लक्ष को भारत की इसी परंपरा को भारत की इस मही महान संस्कृति को साबिट करने वाले अगवा लीडर हो साथियों महान संत तिर्वल्लुवर्जी ने सैंकड़ो वर्ष कुर्व कहा था मारा मानं मांड़ बड़ी चेलव तेकुम येना नानगे येमं पड़ाई कहा यानि शौर्य सम्मान मर्यादा पुर्ण व्यहवार की परंपरा और विश्वसनियता ये चार गों किसी भी देश की सेना का प्रतिवर्ण होते हैं